My company's success was ये दिल मांगे मोर।
ये दिल मांगे मोर को नारा बना दिया। कठिन से कठिनतम चढ़ाइयों पर चीते सी फुर्ती और फौलाद सा हिम्मत लिए दुश्मनों के होश ठिकाने लगाने वाले उस Shershaah के पिता ने जब कलम से अपने पुत्र की शहादत को लिखा तो पुस्तक बनी Kargil Ke Paramvir Captain Vikram Batra. पुस्तक परिचय में आज की पुस्तक को लिखा है जी एल बत्रा ने, जो शहीद captain vikram batra के पिता हैं। ये वो महीना है जब हम कारगिल दिवस के रूप में अपने वीर सैनिकों को याद करते हैं। साहस, कर्तव्य, बलिदान का अनुपम संयोग का दूसरा नाम है vikram batra, और इसी विषय पर एक पिता द्वारा लिखी गई है ये पुस्तक। चौबीस वर्ष की उम्र में जिस जिम्मेदारी का आदर्श भारत के उस वीर सपूत ने रखा था, उसकी बुनियाद की कहानी पुस्तक के एक एक पन्ने पर अंकित की गई है। पॉइंट फोर एट सेवन फाइव की फतह और शहादत के लिए अक्सर कई बातें कही जाती हैं, मगर उस विजय क्षण से पहले captain vikram batra ने अपने माता-पिता को चिट्ठी में क्या लिखा था और कौन सा वादा किया था जो कि एक शाश्वत प्रतीक्षा बन गई उनके लिए। अपने ख्वाब को अपनी खुली आंखों से देखे गए सपने को किस तरह vikram batra ने जिया, जिसका मौका बहुत कम लोगों को अपनी भरी पूरी जिंदगी में मिल पाता है। उनका अपने जुड़वा भाई विशाल से किस तरह की यादें साझा किया करते थे से लेकर मां ने दोनों का नाम लव और कुश रखा। दोनों आइडेंटिकल ट्विंस थे। पालमपुर के निवासी उनके जन्म से लेकर उनकी शिक्षा, स्कूल में हर किसी की हेल्प करना, उनका स्वभाव, किस तरह अपनी सहपाठी की जान बचाई, स्केटिंग में अव्वल विक्रम भाषण भी अच्छा दिया करते थे, टेबल टेनिस, कराटे जैसे खेलों में भी भाग लेते थे और सफल भी रहते थे। मर्चेंट नेवी में चुन लिए जाने और फिर किस तरह भारतीय सेना की तरफ झुकाव हुआ, ये सब उस व्यक्ति द्वारा लिखा गया है पुस्तक में, जो कि पल पल उन घटनाओं के सहभागी व साक्षी रहे पिता के तौर पर। captain vikram batra का ये कहना कि मुझे जिंदगी में कुछ बड़ा करना है, कुछ अलग करके दिखाना है जिससे मेरे देश का गौरव बढ़े, उनका ये कहना उनके दोस्तों में बेहद प्रसिद्ध था। जीना हमारे लिए एक संयोग है, प्रेम करना हमारी चाह और मारना मरना हमारा पेशा है। तभी तो अपने जीवन की अंतिम और देश के महत्वपूर्ण लड़ाई को जीत में बदलने के पहले उन्होंने कहा, मैं वापस लौटूंगा या तो भारत को जीत दिलाकर अपने राष्ट्रीय ध्वज को ऊंचा करके या फिर स्वयं उसमें लिपट कर। उस अदम्य आत्मविश्वास, उस विलक्षण वीरता को देश हमेशा सलाम करता रहेगा। इसमें वो तमाम चिट्ठियां जो वीर सैनिक के माता-पिता को पुत्र की शहादत के बाद मिली, उन्हें भी शामिल किया गया है।
एक सौ पचास पृष्ठों की इस पुस्तक में एक एक शब्द सत्य और साहस की है। I must say, ये हम सबको अवश्य पढ़नी चाहिए। ये वो अनुभव यात्रा है जो कि एक वीर पुत्र के हिम्मत वाले पिता की है। पुस्तक परिचय में पुस्तक Kargil Ke Paramvir Captain Vikram Batra की अपनी प्रति ऑनलाइन सुरक्षित करा लें और पुस्तक परिचय से आपके लाभ के लिए कमेंट में सुझाव दें। आज की इस अनुभव यात्रा से अब दीजिए अनुमति। फिर मिलती हूँ कारगिल पर लिखे गए अन्य पुस्तक के साथ। नमस्कार।